आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त राज कपूर और आप देख रहे हैं My Tech Media Support YouTube channel.
Hello दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही एंड्रॉयड एप्लीकेशन की ज़रिए आप किसी भी गाने का Scale या फिर किसी भी गाने का जो Tempo होता है वो कैसे पता कर सकते हैं। आज इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताने जा रहे हैं जिस एप्लीकेशन की मदद से आप किसी भी गाने का दोस्तों Scale पता कर सकते हैं कि आपका गाना कौन से Scale पे है, माइजर मेजर है या फिर माइनर है, वो आपको बता देगा उस एप्लीकेशन की मदद से। तो उस एप्लीकेशन को सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। तो उस एप्लीकेशन का नाम क्या है तो अभी हम आपको बताएंगे। तो एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सबसे पहले दोस्तों आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद में यहाँ पे आपको सर्च कर देना है बैक ट्रैक किट, जैसे कि यहाँ पे फर्स्ट वाला देख सकते हैं बैक ट्रैक किट, ये एप्लीकेशन का नाम है। और यहाँ पे देख सकते हैं इंस्टॉल का ऑप्शन दिख रहा है। आपको इस एप्लीकेशन को डायरेक्ट अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो एप्लीकेशन है बैक ट्रैक किट एप्लीकेशन इंस्टॉल होना स्टार्ट हो चुका है। और इस एप्लीकेशन के ज़रिए आप किसी भी गाने का Scale पता कर सकते हैं। तो दोस्तों ये हमारा इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है और ये लास्ट प्रोसेसिंग चल रही है, इंस्टॉल हो जाए फिर इस एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद में हम आपको बताते हैं किस तरह से यूज़ करेंगे और किसी भी गाने का Scale है कैसे पता कर सकते हैं। तो दोस्तों एप्लीकेशन को ओपन कर लिया हूँ। जब ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिख जाएगा। तो यहाँ पे स्किप कर जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं। फिर आपको दोस्तों यहाँ पे फिनिश के ऊपर क्लिक कर देना है। फिनिश के ऊपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पे दोस्तों आपको अलाउ का ऑप्शन मांगेगा, अलाउ और डेनी। तो दोस्तों यहाँ पे आपको अलाउ करना है, ठीक है। अलाउ करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। तो सबसे नीचे जो तीसरा वाला ऑप्शन है म्यूजिक का, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे दोस्तों कोई भी जो आपने ट्रैक बनाया है तो उस ट्रैक को आपको यहाँ पे ड्रैग करना होगा और उस ट्रैक का जो भी Scale होगा उस Scale को आप आसानी से पता कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे एक ट्रैक बनाया हूँ और उस ट्रैक का भी मैं Scale पता करके आपको बताऊंगा। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मेरा वेस्टर्न मिक्स रिदम लूप से 115 बी पी एम, 130, 135, 140 का यहाँ पे पड़ा हुआ है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैं सबसे पहले 115 बी पी एम लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे 115 बी पी एम के ऊपर गाने के ऊपर हम ट्रैक के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ट्रैक के ऊपर क्लिक किया।
और ये जो हमारा सॉन्ग है कुछ इस तरह से नज़र आएगा। और यहाँ पे दोस्तों इसका आप बीपीएम आप पता कर सकते हैं। बीपीएम के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं 115 बीपीएम में बता रहा है, यानी कि बिल्कुल राइट बीपीएम है, जैसे मैंने आपको यहाँ पे पहले ही बता दिया था। अब दोस्तों यहाँ पे की दिख रहा है आपको 115 के पहले की दिख रहा है, तो यहाँ पे दोस्तों आपको की के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप की के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके जो गाने का जो ट्रैक का Scale है वो यहाँ पे पता चल जाएगा। तो यहाँ पे की के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं जो गाने का Scale है सी मेजर। तो इस तरह तो दोस्तों इस तरह से आप किसी भी ट्रैक का Scale दोस्तों आप पता कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों अगर हम यहाँ पे अगर हम दूसरा लेते हैं ट्रैक तो दूसरे ट्रैक के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अगर इसके ऊपर क्लिक करें की के ऊपर तो यहाँ पे हमारा देख सकते हैं दूसरा Scale बता रहा है ए मेजर, यानी कि जो हमारे इस ट्रैक का Scale है ए मेजर है, ठीक है। इस तरह से अगर हम दूसरा यहाँ पे लेते हैं एक सौ पैंतीस बी पी एम वाला, अगर हम इसका की के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं सी मेजर बता रहा है, ठीक है। तो यानी कि अलग अलग Scale ये बताता है। अगर मैं यहाँ पे 140 ले रहा हूँ, इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, की के ऊपर हम क्लिक करेंगे तो दोस्तों ए शार्प मेजर यहाँ पे बता रहा है, ठीक है। यानी कि जो भी ट्रैक का Scale होगा वो यहाँ पे दोस्तों बता देता है और इसका जो Tempo होगा ट्रैक का वो Tempo भी यहाँ पे बता देता है। तो इस तरह से आप किसी भी ट्रैक का जो आपने नया नया ट्रैक बनाया है तो उस ट्रैक का दोस्तों आप इस एप्लीकेशन के ज़रिए आप उस गाने का आप उस ट्रैक का Scale पता कर सकते हैं। अब दोस्तों ये Scale सही है या गलत है वो भी मैं आपको बता दूं। अगर आपने कोई भी Scale लगाया है अपने वोकल में, अगर आप कुछ कोई भी Scale गड़बड़ लगा देते हैं, ऊपर नीचे की कर देते हैं, मेजर का माइनर कर देते हैं, तो उसका साउंड क्वालिटी ख़राब हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह से ये भी करता है। अगर मैं इसको प्ले करके आपको सुनाऊं और Scale को अगर मैं ऊपर नीचे करूं तो इसके क्वालिटी को आपको फ़र्क पता चल जाएगा और आप समझ सकते हैं कि ये सही है या गलत है। तो चलिए इसी को हम यहाँ पे प्ले कर रहे हैं। तो दोस्तों आपने सुना जैसे कि मैंने इस Scale को चेंज किया, बी मेजर किया, सी मेजर किया, सी शार्प मेजर किया, डी मेजर किया, डी शार्प मेजर किया, तो इसका जो क्वालिटी है उसमें आपको फ़र्क महसूस होने लगा, ठीक है। तो यानी कि जो हमारे गाने का जो Scale है वो दोस्तों ए शार्प माइनर ही है, ठीक है। तो इस तरह से आप अपनी अप, मोबाइल के एप्लीकेशन से किसी भी ट्रैक का Scale पता कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।